जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबका छत्तीसगढ़ हॉस्टल वार्डन के प्रैक्टिस सेट तीन में। तो चलिए आज का सवाल शुरू करते हैं। देखिए पहला सवाल है कि एल्गोरिथम तथा फ्लो चार्ट हमारी मदद करते हैं। ऑप्शन है मेमोरी की क्षमता जानने में, बी प्रिंटर में आउटपुट को निर्देशित करने में, सी समस्या को पूर्णता एवं साफ साफ इंगित करने में, या फिर डी संख्या पद्धति के आधार को पहचानने में। दोस्तों सवाल को देखिए और अंत में आप कॉमेंट करिएगा कि आपने 25 क्वेश्चन में से कितने सवालों के सही जवाब दिए, ठीक है। तो देखिएगा इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, समस्या को पूर्णता एवं साफ साफ इंगित करने में, ठीक है। अगला सवाल है, निम्न में से किस शॉर्टकट की का उपयोग विंडोज में सहायता मांगने के लिए किया जाता है? देखिए कौन सा जो शॉर्टकट की है, ठीक है, जिसका उपयोग विंडोज में सहायता मांगने के लिए किया जाता है। आपके ऑप्शन है F one, F two, F nine या फिर एफ फाइव। तो इस सवाल का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए F one, ठीक है। अगला सवाल देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे तेज प्रोसेसर है? देखिए सबसे तेज प्रोसेसर है, ठीक है। प्रोसेसर आपने सुने होंगे I three, I five, I seven, ठीक है। ऑप्शन में दिया है core I R, core I seven, core I five या फिर कोर आई थ्री। तो इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। कोर आई सेवन जो है वो सबसे तेज प्रोसेसर है, ठीक है। अगला सवाल देखिएगा, डेस्कटॉप पर छोटे छोटे ग्राफिक होते हैं जिन्हें कहते हैं पिक्चर, आइकॉन, लोगो या फिर विंडो। क्या कहते हैं? देखिए डेस्कटॉप जो होता है, ठीक है, उसमें छोटे छोटे क्या होते हैं, ग्राफिक्स होते हैं, जिन्हें क्या कहते हैं, ग्राफिक, जिन्हें क्या कहते हैं हम लोग, आइकॉन कहते हैं। Option number B icon. निम्नलिखित में से कौन सा डाटाबेस का मुख्य अवयव है? ऑप्शन है फील्ड, डाटाबेस, फाइल, रिकॉर्ड या फिर उपरोक्त सभी। तो इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी, ठीक है। डाटाबेस का मुख्य अवयव क्या है? तो फील्ड है, डाटाबेस फाइल है और रिकॉर्ड है। अगला सवाल है, राजनांदगांव जिला का चितवा डोंगरी क्यों प्रसिद्ध है? देखिए राजनांदगांव जिला का जो चितवा डोंगरी है आखिर ये प्रसिद्ध क्यों है? ऑप्शन है कि चीता अभ्यारण्य है, जलप्रपात, प्रागैतिहासिक शैलचित्र मिला है यहाँ पर, या फिर मंदिर। तो राइट आंसर होगा इसका प्रागैतिहासिक शैलचित्र, ठीक है, इसलिए चितवा डोंगरी राजनांदगांव का प्रसिद्ध है। छत्तीसगढ़ की प्राचीन भाषा का नाम क्या था? देखिए छत्तीसगढ़ की जो प्राचीन भाषा है, ठीक है, उसका नाम क्या था? ऑप्शन है कि हल्बी, अवधी, कोसली या फिर महाकांतरी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका Kosli, option number C Kosli. Chhattisgarh की प्राचीन भाषा का नाम क्या था? तो कोसली था। अगला सवाल देखिएगा, सरहुल त्योहार कौन सी जनजाति मनाती है? देखिए जो सरहुल त्योहार है, ठीक है, आपका ऑप्शन है कि उरांव, कमार, बैगा या फिर गोंड। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उरांव जनजाति के जो लोग होते हैं।
सरहुल त्योहार कौन सी जनजाति मनाते हैं? देखिए जो सरहुल त्योहार होता है वो ऑप्शन है उरांव, कमार, बैगा या फिर गोड़। तो राइट आंसर हो जाएगा उरांव जनजाति के लोग सरहुल त्योहार मनाते हैं, ठीक है। अगला सवाल है, मांदरी नृत्य कौन करते हैं? ऑप्शन है मुरिया, कमार, भतरा या फिर उरांव। तो राइट आंसर हो जाएगा मुरिया। मुरिया लोग क्या करते हैं? मांदरी नृत्य करते हैं, ठीक है। निम्नलिखित जनौला का अर्थ बतलाइए। जनौला है कि काटे ले कटाए नहीं, बोंगे ले बोगाए नहीं। ऑप्शन है मृत शरीर, छाया, गोदना या फिर वायु। तो राइट आंसर हो जाएगा छाया। छाया परछाई, अपनी परछाई को आप लोग काट सकते हैं? नहीं काट सकते हैं ना, ना तो बोंग सकते हैं ना तो काट सकते हैं, ठीक है। वर्तमान में शिक्षा मनोविज्ञान किस अवस्था में है? देखिए वर्तमान में जो शिक्षा मनोविज्ञान है, ठीक है, ऑप्शन है शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था या फिर वृद्धावस्था। तो देखिए वर्तमान में जो शिक्षा मनोविज्ञान है वो शैशवावस्था है। कौन सा अवस्था है? शैशवावस्था। और शैशवावस्था जो होता है वो जन्म से, जन्म से लेकर एक से लगभग एक से दो साल तक का, यानी हम लोग क्या कर सकते हैं जीरो से दो साल तक का, ठीक है। अधिकतर दाएँ हाथ में से काम करने वाले लोगों के मस्तिष्क का बायां गोलार्ध करता है। ऑप्शन है, देखिए अधिकतर दाएँ हाथ से काम करने वाले लोगों के मस्तिष्क का बायां गोलार्ध करता है। ऑप्शन है भाषा प्रक्रमण को नियंत्रित, बी भावनाओं को, सी बाएँ हाथ की गति या फिर डी दैसिक चाक्षुष सूचना को। तो राइट आंसर हो जाएगा भाषा प्रकरण, भाषा प्रकरण को नियंत्रित करता है, ठीक है। निम्नलिखित में से विलियम वुंट ने मनोविज्ञान को बताया है। देखिए जो विलियम वुंट है, ठीक है, इन्होंने मनोविज्ञान को क्या बताया है? ऑप्शन है कि मन का विज्ञान, आत्मा का विज्ञान, चेतना का विज्ञान, व्यवहार का विज्ञान। तो राइट आंसर हो जाएगा चेतना का विज्ञान बताया है इन्होंने, ठीक है। विलियम वुंट ने मनोविज्ञान को क्या बताया है? तो इन्होंने मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान बताया है। अगला सवाल देखेंगे, यह आवश्यक नहीं है कि उच्च बुद्धि लब्धि वाले बच्चे खाली स्थान में भी उच्च होंगे। ऑप्शन है सृजनशीलता, अच्छे अंक प्राप्त करना, विश्लेषण करना या फिर अध्ययन। सही आंसर हो जाएगा सृजनशीलता, ठीक है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से मनोविज्ञान, निम्नलिखित में से मनोविज्ञान को मन का विज्ञान किसने कहा था? देखिए मन का विज्ञान ऑप्शन है जॉन डीवी ने, डगलस ने, पेस्टोलॉजी ने या फिर स्किनर ने। तो राइट आंसर हो जाएगा पेस्टोलॉजी, ठीक है। पेस्टोलॉजी ने क्या कहा था कि जो मनोविज्ञान है वो मन का विज्ञान है, ठीक है। अगला सवाल है, प्रतिमान में कौन सा समास है? देखिए ऑप्शन है कि द्वंद्व, तत्पुरुष, द्विगु या फिर अव्ययी भाव समास। देखिए जो प्रतिमान होता है इसका मतलब होता है परछाई, प्रतिमान यानी कि क्या? परछाई, ठीक है। तो प्रतिमान में जो होगा वो अव्ययी भाव समास है। कौन सा समास है प्रतिमान में? तो अव्ययी भाव समास। अगला है, रिक्त स्थान के लिए उपर्युक्त शब्द क्या होगा? ऑप्शन, मैंने अपने भाई को खाली स्थान भेजा कि सोमवार को हमसे मिलने आना। ऑप्शन कहता है ए कि सूचना, ठीक है। देखिए सूचना तो हो नहीं सकता क्योंकि किसी विषय से संबंधित जो तथ्य होता है, कोई विषय से संबंधित तथ्य या फिर फैक्ट्स, कोई आंकड़े होते हैं, ठीक है, उस वो क्या के अंतर्गत आते हैं, सूचना के अंतर्गत आते हैं। इसके बाद है दूसरा संदेश। देखिए संदेश यानी कि क्या, कोई इंपॉर्टेंट बात किसी से करना हो तो क्या करते हैं हम लोग, सूचना भेजते हैं, यानी ये जो होगा वो राइट लग रहा है थोड़ा थोड़ा, ठीक है। अगला देखिएगा संवाद। संवाद क्या होता है कि दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच बातचीत। तो इसने क्या किया है कि मैंने अपने भाई को खाली स्थान भेजा कि सोमवार को हमसे मिलने आना, तो ये तो नहीं हो सकता, ठीक है। समाचार पत्र, तो देखिए समाचार पत्र में क्या होता है कि कोई घटना का विवरण हो गया, कोई समाचार पत्र होगा, ये भी नहीं हो सकता, यानी इस सवाल का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। मैंने अपने भाई को संदेश भेजा कि सोमवार को हमसे मिलने आना, ठीक है, क्या करेंगे, तुमसे गुफ्तगू करेंगे। अगला सवाल देखिएगा, रिक्त स्थान के लिए उपर्युक्त शब्द क्या होगा, ठीक है। क्या कहता है कि मैं गाने का खाली स्थान कर रहा हूँ। ऑप्शन है श्रम, अभ्यास, कसरत या फिर मेहनत। देखिए गाने का श्रम तो करते नहीं होंगे आप लोग, श्रम बोलते हैं क्या कि मैं गाने का श्रम कर रहा हूँ, नहीं बोलते हैं, ठीक है। मैं गाने का अभ्यास कर रहा हूँ, हाँ ये बोलते हैं आप लोग, ठीक है। इसके बाद तीसरा क्या है कि कसरत, मैं गाने का कसरत कर रहा हूँ, कसरत बोलते हैं, वो तो एक्सरसाइज करते रहते हैं सुबह सुबह आप लोग, उसको बोलते हैं, तो यानी कि ये भी नहीं होगा। मैं गाने का खाली स्थान कर रहा हूँ, मेहनत कर रहा हूँ, मैं गाने का मेहनत कर रहा हूँ, ठीक है। गाने के लिए आप मेहनत करते हैं क्या, नहीं, ठीक है, तो ये भी नहीं होगा। खेत में जाके मेहनत करते हैं वो लोग को कहते हैं मेहनत कर रहे हैं, तो यानी कि मैं गाने का क्या कर रहा हूँ, अभ्यास कर रहा हूँ, ठीक है। अगला सवाल है का किस कारक की विभक्ति है, का किस कारक की विभक्ति है। ऑप्शन है संबंध की, अधिकरण की, संप्रदान की या फिर आपादान की, ठीक है। तो देखिएगा एक वस्तु की दूसरी वस्तु से जो संबंध होता है उसके लिए यूज किया जाता है का का, ठीक है। का हो गया, की हो गया, रा हो गया, री हो गया, ठीक है। ये क्या है, ये सभी संबंध का कार्य करते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। का किस कारक की विभक्ति है, तो का जो है वो संबंध कारक की विभक्ति है, ठीक है। निम्नलिखित में से कर्ता कारक की विभक्ति खाली स्थान है। ऑप्शन है ने, को, में, से। देखिए कोई भी वाक्य जिसमें कार्य करने वाले का पता लगता है, ठीक है, उन्हें कर्ता कारक कहते हैं। जैसे राम ने हॉकी खेली, राम ने क्या किया, हॉकी खेली, राम ने, श्याम ने, सीता ने, गीता ने, ठीक है। तो ये क्या हो गया, कर्ता कारक का पता चल रहा है इसमें, ठीक है। यानी इसका जो का हो जाएगा ने हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल देखिएगा, किस वेद में प्राचीन युग की संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है? ऑप्शन है ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ऋग्वेद में, ठीक है। ऋग्वेद में प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है। अगला है, किसने कलकत्ता से दिल्ली तक ग्रैंड ट्रंक रोड की मरम्मत करवाई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। कौन थे जिन्होंने कलकत्ता से दिल्ली तक ग्रैंड ट्रंक रोड की मरम्मत करवाई थी? ऑप्शन है Lord Dufferin, Sher Shah Suri, Sir Charles Metcalfe या फिर लॉर्ड कैनिंग। तो सही आंसर हो जाएगा आपका Sher Shah Suri, option number B Sher Shah Suri. अगला है, नागरिकता के लोप होने का एक नियम है। देखिए ऑप्शन है कि परिवार से बिछड़ जाने पर, देशद्रोह का अपराध सिद्ध होने पर, भ्रमण के लिए विदेश जाने पर, शिक्षा के लिए विदेश जाने पर। देखिए नागरिकता आपका आपसे कब छीना जा सकता है? तो नागरिकता जो होगा आप कोई देशद्रोही वाला काम करेंगे तभी आपसे छीना जा सकता है, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, देशद्रोह का अपराध सिद्ध होने पर नागरिकता के लोप होना। लोकसभा का विघटन कौन करता है? देखिए जो लोकसभा होता है, ठीक है, अभी इलेक्शन भी होने वाले हैं, लोकसभा का इलेक्शन चल रहा है, थर्ड फेज का होने वाला है। तो लोकसभा जो होता है इसका विघटन कौन कर सकता है? ऑप्शन है राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष या फिर मंत्रिपरिषद। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रपति जो होते हैं वो लोकसभा का विघटन कर सकते हैं, ठीक है। अगला सवाल है, कुकी जनजाति का संबंध किस राज्य से है? देखिए जो कुकी जनजाति है, ठीक है, ऑप्शन है मणिपुर, त्रिपुरा, सिक्किम या फिर अरुणाचल प्रदेश। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि काफ़ी चर्चा में रहा, ठीक है। कुकी जनजाति जो कुकी मैथी कहाँ का है? तो ये जो है आपका मणिपुर का, ठीक है। मणिपुर के बारे में अगर आप लोग कुछ कमेंट करना चाहते हैं तो कमेंट कर सकते हैं, और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ अपने दोस्तों तक भी शेयर करिए। Thank you, जय।